हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग Rainbow Class 5 से लेसन नंबर 17 पढ़ने वाले हैं, जिस लेसन का नाम I love my India है। फ्रेंड्स, इसके पहले के जितने भी लेसन्स हैं मैंने उन सभी लेसन्स का हिंदी अनुवाद और उनके क्वेश्चन आंसर को अपलोड कर दिया है। तो अगर आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा तो प्लीज़ आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करें, वहाँ पर आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। India is our motherland. India हमारी मातृभूमि है। It is well known for its social and religious integrity all over the world. अब यहाँ पे देखिए, it is, it is well known, यह अच्छी तरीके से जानी जाती है। फॉर इट्स सोशल, सोशल का मतलब होता है सामाजिक, अपने सामाजिक के लिए जानी जाती है। एंड रिलीजियस का मतलब होता है धार्मिक, ठीक है, धार्मिक। एंड इंटीग्रिटी का मतलब होता है अखंडता। ऑल ओवर द वर्ल्ड, जो हमारा भारत है यह पूरे विश्व में सामाजिक, धार्मिक और अखंडता के लिए जाना जाता है। Our country is rich and beautiful, हमारा जो देश है वो रिच है और ब्यूटीफुल है और बहुत ही सुंदर है। हमारा देश बहुत ही धनी या समृद्ध और बहुत ही सुंदर है। It has many cultures and religious, हमारे देश के बहुत सारे कल्चर्स हैं। बहुत सारे कल्चर्स का मतलब क्या है, बहुत सारी संस्कृतियां हैं, बहुत सारी संस्कृतियां हैं। और रिलीजियस का मतलब होता है धर्म, ठीक है, बहुत सारे धर्म है और बहुत सारी संस्कृतियां हैं। Our country extend from the colourful Rajasthan and Gujarat in in west. अब देखिए, हमारा जो देश है वो एक्सटेंड है मतलब फैला हुआ है। हमारा देश पश्चिम में रंग बिरंगे राजस्थान से होते हुए गुजरात तक फैला हुआ है। To the vast green tea gardens of Assam in east. अब यहाँ पे देखिए, और पूरब में, पूरब में आसाम के हरे भरे चाय के बागीचों से, बागीचों में फैला हुआ है। The mighty Himalayas crowning Kashmir in the north of north to the beautiful Kerala and Tamil Nadu in south. और यहाँ पे बोला जा रहा है कि माइटी हिमालयास और शक्तिशाली हिमालय जो है वो क्राउनिंग मतलब सिर पे मुकुट पहना हुए है, और कश्मीर जो है वो उत्तर दिशा में, आ, कश्मीर जो है वो उत्तर दिशा में फैला हुआ है। यहाँ पे देखिए, to the beautiful Kerala and Tamil Nadu in the south, ठीक है, और साउथ में मतलब दक्षिण में बहुत ही सुंदर केरला है और तमिलनाडु है। आगे देखिए friends, our country is a centre of attraction. जो हमारा कंट्री है वो अट्रैक्शन, अट्रैक्शन का मतलब होता है फ्रेंड्स आकर्षण, ठीक है। जो हमारा देश है वो आकर्षण का केंद्र है। सेंटर, सेंटर का मतलब होता है केंद्र। अब किसके लिए केंद्र है? फॉर टूरिस्ट, यात्रियों के लिए, मतलब जो टूरिस्ट होते हैं, जो घूमने वाले लोग होते हैं, उनके लिए हमारा जो देश है वो अट्रैक्शन का केंद्र है। अब क्यों केंद्र है ये भी जान लीजिए। बिकॉज, क्योंकि it has many many beautiful places, क्योंकि हमारे देश में बहुत ही सुंदर सुंदर प्लेसेस हैं, हमारे देश में बहुत ही सुंदर सुंदर जगहें हैं। अब वो जगहें कौन कौन सी हैं ये भी जान लीजिए। द ताजमहल, ताजमहल है, फतेहपुर सिकरी है, रेड फोर्ट मतलब लाल किला है, एंड कुतुब मीनार, और कुतुब मीनार है। Are a few wonders which attract many people all over the world. ये कुछ ऐसी वंडर्स है, ये कुछ ऐसे अजूबे हैं जो कि पूरे दुनिया के लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। अट्रैक्ट का मतलब आकर्षित करते हैं, ठीक है, मतलब पूरे दुनिया के बहुत सारे लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। आगे देखिए friends, India, India is known for its unity in diversity. India जो है अपने यूनिटी एंड डाइवर्सिटी के लिए जाना जाता है। यूनिटी एंड इन डाइवर्सिटी का मतलब है कि अनेकता में एकता। जो इंडिया है वो अनेकता में एकता के लिए जाना जाता है। अब अनेकता में एकता का मतलब ये है फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग के अलग-अलग मतलब मत हैं, लेकिन सभी लोग अपने भारत देश से प्रेम करते हैं। ये एक बेहतर एग्जाम्पल हो सकता है। आगे देखिए friends, we speak many languages, हम बहुत तरह की भाषाओं को बोलते हैं या हम अलग-अलग भाषाएँ बोलते हैं। वर्शिप मेनी गॉड्स, और बहुत सारे भगवान की पूजा करते हैं। एंड येट, और उसके बाद भी we have the same spirit, उसके बाद भी हम सभी लोग की आत्माएँ बिल्कुल सेम है, मतलब बिल्कुल एक जैसी है। द स्पिरिट ऑफ इंडिया. और वो आत्माएँ कौन सी हैं, मतलब भारत की आत्माएँ हैं। सीधे शब्दों में फ्रेंड्स ये लाइनें ये कहना चाहती हैं कि भले ही हम बहुत तरह की भाषाएँ बोलते हैं, बहुत अलग-अलग तरह के भगवानों की पूजा करते हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारा जो तन मन है वो एक जैसा है और हमारे तन मन से हम सभी लोग अपने भारत देश को बहुत ही प्रेम करते हैं। तो इनडायरेक्टली ये लाइन यही कहना चाहता है। अब देखिए फ्रेंड्स, कुछ और भी आगे बातें बोली जा रही हैं। This spirit of oneness runs through all parts of the country. यहाँ पे देखिए, दिस स्पिरिट ऑफ वननेस, ठीक है, run through all parts of our country, binding us together. यहाँ पे देखिए जो ये आत्माएँ हैं, जो मतलब हम लोग के अंदर जो ये चलती है, जो भाव भावनाएँ जो चलती हैं, ये जो है पूरे देश में चारों तरफ मतलब फैली हुई है और हम सभी लोग को एक तरफ जोड़ने की कोशिश करती है। बाइंडिंग का मतलब होता है फ्रेंड जोड़ना, हम सभी लोग को एक पास रहने की मतलब शक्ति प्रदान करती है। भले ही हम अलग-अलग राज्यों में रहते हैं, लेकिन जो भारत है वो हमारे रग रग में, हमारे आ, मतलब तन मन में बसा हुआ होता है। बहुत सारे लोग इंडिया से कहीं और चले जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी उनके मन में भारत के लिए बहुत ही सम्मान होता है, बहुत ही उनके दिलों में भारत के लिए प्रेम होता है।
We celebrate different festival like Holi, Deepavali, Baisakhi, Eid, Christmas, Pongal etcetera, ETC को एक्सेट्रा यहाँ पे बोला गया है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है फ्रेंड्स, आगे लेसन में बताया जा रहा है कि वी सेलिब्रेट, हम मनाते हैं डिफरेंट फेस्टिवल, अलग अलग तरह के त्योहारों को हम मनाते हैं, लाइक जैसे कि होली, दीपावली, बैसाखी, ईद, क्रिसमस और पोंगल। ठीक है, हम लोग इस देश में अलग अलग तरह के त्योहारों को मनाते हैं, जिसमें से कुछ त्योहारों के नाम यहाँ पे लिखे गए हैं। होली और दीपावली जो है वो भारत में हिंदू लोग मनाते हैं। बैसाखी यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये आ, अलग राज्य के लोग मनाते हैं। ईद जो है मुसलमान लोग मनाते हैं। क्रिसमस जो है वो क्रिसमस लोग मनाते हैं। यहाँ पे देखिए पोंगल भी मनाया जाता है हमारे ही देश में। और भी बहुत त्यौहार हैं जो कि हमारे देश में मनाया जाता है। With great joy and happiness. अब किस तरह से मनाया जाता है? With a great joy, joy का मतलब होता है फ्रेंड्स खुशी, एंड यहाँ पे देखिए हैप्पीनेस का भी मतलब प्रसन्नता होता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा खुशी और प्रसन्नता के साथ। यहाँ पे जॉय और हैप्पीनेस इन दोनों का ही मतलब खुशी और प्रसन्नता होगा। ठीक है, तो हम सभी लोग इन त्योहारों को बहुत ही खुशी और प्रसन्नता से मनाते हैं। We all we all live here happily, हम सभी लोग यहाँ पे हैप्पीली रहते हैं, हम सभी लोग यहाँ पे बहुत ही खुशी से रहते हैं। I love my country and I am proud to be an Indian. I love my country, मैं अपने देश से प्रेम करता हूँ, and I am proud to be an Indian, और मुझे एक भारतीय होने पर बहुत ही गर्व है, या मुझे भारतीय होने पर बहुत ज़्यादा गर्व है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जो ये लेसन था उसको हम लोगों ने पढ़ लिया। आई होप कि आप लोग को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और इसमें किसी भी तरह की कोई भी डाउट नहीं रही होगी। तो, तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसके अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video.